स्वागत है आपका हमारे गुरु career plus चैनल पर। अभी तक जिन बच्चों की तैयारी नहीं हो पाई है, जो अभी भी सोच रहे हैं कि हम शायद नहीं कर पाएंगे, तो आप एक सही वीडियो पे आए हैं कि एक स्ट्रेटजी निकाल सकते हैं कि JKSSB जो civil की इंजीनियर में जल शक्ति और PWD में वैकेंसी निकली है, उसको निकालने की स्मार्ट स्ट्रेटजी। देखो, एक बात मैं बता दूं कि परीक्षा में ना पढ़ते सब हैं, लेकिन सिलेक्शन क्या उन्हीं उन्हीं का होता है जिनकी ये स्ट्रेटजी अच्छी होती है, क्योंकि पढ़ने के लिए तो लिमिट थोड़ी ना है कोई सब्जेक्ट की, ठीक है। पढ़ने का तरीका होता है, वो तरीका जब तक आपको आएगा नहीं ना तब तक आप सेलेक्ट नहीं हो सकते हो। देखो देखो ये ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि आप उस सब्जेक्ट को कितना डीप तक जानते हो, ठीक है। आपको पेपर निकालना है, आपको वहाँ पर रिसर्च नहीं करनी है। तो बहुत से लोग अगर गलत डायरेक्शन में मेहनत करेंगे ना तो सेलेक्ट नहीं हो पाते, और वो लोग जो सेलेक्ट होंगे वो सही डायरेक्शन में मेहनत करेंगे, ठीक है। जो अभी तक एक अच्छी स्ट्रेटेजी नहीं अपना पाया है, ठीक है, और जिसको जो कर रहा है अच्छी बात है। मैं आपको एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी बताऊंगा, क्योंकि आपका एग्ज़ाम पंद्रह अगस्त के बाद होने वाला है, अभी भी डेढ़ महीना है। अभी जो बंदा अभी भी हार मान के बैठा है ना, वो भी एग्ज़ाम को निकाल सकता है, ठीक है। ढंग से समझना, क्योंकि बहुत कारण, बहुत सारे कारण है कि हम इस एग्ज़ाम को नहीं निकाल पाते हैं, ठीक है। आता सबको है, पर कर वो पाता है ना जो समझ पाता है सही डायरेक्शन को। तो आगे चलते हैं, ठीक है। आज मैं आपको इसकी एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी बताऊंगा, ठीक है। देखो, सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूँ कि 120 मिनट में 120 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। तो ये बात तो मान के चलो कि एक मिनट में एक क्वेश्चन होगा ना, ठीक है। तो अब इसमें क्या चीज़ है कि देखो, मैंने इसको तोड़ दिया सिक्सटी थर्टी प्लस थर्टी, ठीक है। ये मैंने क्यों तोड़ा है, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। देखो, जो साठ क्वेश्चन होंगे ना, ये वो क्वेश्चन होते हैं जो हमेशा हर कोई बना देता है, ठीक है। ये बहुत इजी क्वेश्चन होते हैं, हर जगह रिपीट होते रहते हैं। ऐसे क्वेश्चन है, मतलब बहुत बेसिक क्वेश्चन होते हैं कि पॉइजन रेशो क्या है, इसका वैल्यू पूछ लिया, कुछ भी यूनिट पूछ ली, मतलब बहुत ही बेसिक क्वेश्चन होते हैं ये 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 मतलब सब करके आते हैं, ठीक है। अब बचते हैं ये थर्टी थर्टी क्वेश्चन। ये थर्टी थर्टी क्वेश्चन कौन से होते हैं, इसके बारे में बता देता हूँ मैं थोड़ा आपको। आप ढंग से एनालिसिस करोगे ना तो ये थर्टी क्वेश्चन भी वही निकल जाते हैं जो हमारे एसएससी जेई में प्रीवियस ईयर में आए होते हैं, या कहीं पे भी कोई भी अलग अलग स्टेट के एग्ज़ाम के प्रीवियस ईयर में, दूसरी यूटी हो, कहीं दूसरी टेरिटरी हो, उसके प्रीवियस ईयर में आए होते हैं, वो क्वेश्चन होते हैं। सेम टू सेम वही के वो उठ के आ जाते हैं, या फिर कोई बुक्स से सीधे उठ के आ जाते हैं क्वेश्चन, सीधे उठ के आ जाते हैं। जैसे गुप्ता एंड गुप्ता हो गई, बहुत सारे बुक्स होते हैं, वहाँ सीधे उठ के आते हैं। और ऐसे क्वेश्चन होते हैं कि मतलब आपने अगर प्रीवियस ईयर लगा ली तो ये थर्टी क्वेश्चन आपके निकल जाते हैं, ठीक है। बचते हैं ये थर्टी क्वेश्चन। ये थर्टी क्वेश्चन वो होते हैं जिसको हमें ना छोड़ जाते हैं, मतलब यूँ कि ये आएगा ही नहीं, मतलब बहुत सिंपल क्वेश्चन होते हैं। बहुत सारी बार हम क्या करते हैं, बहुत सारे सिंपल फॉर्मूलेज होते हैं या डिज़ाइन की कोई वैल्यूज़ होती हैं, वो क्वेश्चन होते हैं कि यार ये क्या आएगा एग्जाम, और वही टपक जाता है वो एग्ज़ाम के अंदर।
तो ये वो क्वेश्चन होते हैं, या फिर वही पूरा प्रीवियस ईयर में कोई क्वेश्चन आया होता है उसको लैंग्वेज चेंज करके दे देते हैं, बस सिंपल सा। पर आप ये ध्यान लो कि आपको कोई ऐसा इस मैं आपको एक बात बता दूं, आपके पेपर में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा कि उसमें एक ही क्वेश्चन में तीन चार फॉर्मूले लगाए, ऐसा तो नहीं आएगा ना। ये तो गेट वगैरह आई ई एस की जो सब्जेक्टिव एग्जाम होता है उसमें आता है, ऐसा थोड़ी आएगा, इसमें थोड़ी आएगा। जो बहुत लोग बोल रहे हैं कि सर ये तो बहुत लेवल हार्ड होने वाला है, ये हार्ड होने वाला, वो हार्ड होने वाला। अरे भाई यार तुम देखो ना, दो घंटे का पेपर है, एक सौ बीस क्वेश्चन बनाने हैं, तो ये बात तो समझो। तो इतना हार्ड क्वेश्चन थोड़ी देगा तुम्हें, सब्जेक्टिव थोड़ी बनाना है। मुश्किल से एक फॉर्मूला लगेगा, मुश्किल से मुश्किल से, वो भी फॉर्मूला ईजी होगा, कुछ भी नहीं होगा। मान लो P L by A A हो गया, इस पर ही मतलब वैल्यू डाल के निकाल लो, या फिर कोई डिज़ाइन में से कोई फॉर्म डिज़ाइन का कोई फॉर्मूला हो गया आर सी सी का, उस पर आ जाए, या फिर डिज़ाइन की वैल्यू पूछेगा, आर सी आर आर सी कोई कोड ही पूछ लेगा। ऐसा होता है, मतलब ऐसा ऐसा थोड़ी ना है कि कोई बहुत बड़ी चीज़ पूछ लेगा आपसे, ठीक है। अब देखो तैयारी तो हर कोई करता है, पर हमारा सिलेक्शन ना होने का कारण क्या होता है? सबसे इंपॉर्टेंट है कि सिलेक्शन होने का कारण हमारा क्या है, मतलब जो जिसके कारण हम सेलेक्ट नहीं हो पाते, मेन कारण वो देखो आप। देखो सिलेक्शन नहीं होने का पहला कारण जो होता है ना, जो हमें आता है ना वो गलत कर देते हैं। हम क्या करते हैं कि हमें ना ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं, जो सब्जेक्ट हमें आते हैं और उसको हमें ना ऐसे करके जाते हैं बस बस, और वही वहाँ पर अगर वहाँ से ना इधर उधर का थोड़ा सा भी आ जाता है ना, वही मतलब वही गलत हो जाता है, मतलब मतलब वो वो गलत हो जाता है ना, तो अपना पेपर ऐसे ही ख़राब हो जाता है। बहुत से लोग कहते हैं ना यार पेपर ख़राब हो गया मेरा, बहुत पेपर ख़राब हो गया, क्या क्या पेपर है, मतलब उसने क्या करा अपने सब्जेक्ट में जो उसका कोर्स, जो उसके अच्छे सब्जेक्ट थे उसमें उसने मेहनत नहीं करी, ठीक है, ढंग से नहीं करी, ओवर कॉन्फिडेंस में मेहनत करके गया और मतलब उसमें ही वो गलत कराया, मतलब जो सिंपल सी फॉर्मूले ध्यान नहीं रखे होंगे, गलती हो गई होगी, ठीक है, पहली चीज़। दूसरा सबसे मेन कारण होता है स्टडी मटेरियल। स्टडी मटेरियल में क्या होता है, देखो मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आप ना छः बुक पढ़ रहे हो ना और आप एक बुक पढ़ रहे हो, अगर कोई बंदा है, मतलब कोई एक बच्चा है वो छः बुक पढ़ के जा रहा है और एक बच्चा है जो एक ही बुक को कई बार पढ़ के जा रहा है, तो मैं बताऊँ उस जो एक बुक पढ़ के जा रहा है ना, इसके सेलेक्ट होने की ना इसके रेस्पेक्ट में ना ज़्यादा होगी, है ना, पॉसिबिलिटी। क्यों? क्योंकि एक चीज़ को ढंग से पढ़ के जा रहा है ये, और ये छः बुकों को पढ़ के जा रहा है, पर याद क्या करेगा ये, कभी कहाँ कभी क्या। तो स्टडी मटेरियल का ना सबसे ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। पर, पर है ना आपको बार बार ये ना बहुत सारे यूट्यूब पे चैनल्स देखो, बहुत सारे हैं जो अपने कोर्स से सेलिंग करते हैं, ठीक है, या फिर स्टडी मटेरियल स्टडी स्टडी करते हैं, बोलते हैं कि भाई यहाँ आपके मार्केट में JKSSB की कोई बुक नहीं है, इसकी बुक नहीं है, उसकी बुक नहीं है, ये ये आलतू फालतू की बातें करेंगे, ठीक है। वो उनको अपना कोर्स बेचना होता है, वो इसलिए बात करते हैं। नहीं बुक तो है मार्केट में, आप बस एक बार ढंग की बुक पकड़ो, ठीक है, जैसे कि आई एस मास्टर हो गया, मेड इजी हो गई, इन दोनों में से दोनों ही बुक निकालते हैं, ठीक है, एस एस सी की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की निकालते हैं, या फिर गुप्ता एंड गुप्ता लो, कोई स्टैंडर्ड बुक लो जिसमें एरर कम हो, ठीक है, कोई फेमस फेमस लो ना जो अच्छी बुक हो उनको, और जो आपको ऑनलाइन जो लालच देते हैं।
कि भाई यहाँ पर ये पढ़ो, ये पढ़ो, वो पढ़ो, ठीक है, यहाँ से ये मिल जाएगा, वो मिल जाएगा, ठीक है, इस तरह के नोट्स नहीं है, मतलब अलग लेवल है, वो डराने के लिए ताकि आप उनका कोर्स परचेस करो। और होता क्या है कि हम क्या करते हैं, जो हमारे पास पहले से बुक होती है ना, हम उसको ना पढ़ के क्या करते हैं, उनकी उन, उनके नोट्स को पढ़ने लग जाते हैं, जिससे क्या होता है हम कंफ्यूज हो जाते हैं। कंफ्यूज कैसे होते हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। अब मैं आपको एक प्रॉपर गाइडेंस बता देता हूँ, ठीक है। पहले मैं आपको कन्फ्यूज़न भी बताता हूँ। कन्फ्यूज़न देखो क्या होता है, मान लो कि कोई बुक में कोई फॉर्मूला दे रखा है, उसकी कोई वैल्यू दे रखी है, और वही फॉर्मूला कोई दूसरी बुक में दे रखा है, उसमें कोई दूसरी वैल्यू दे रखी है, तो कन्फ्यूज़न होगा ही सही ना। फिर आप कन्फ्यूज़ होगे भाई सही क्या है गलत क्या है। फिर दूसरी कन्फ्यूजन इसको सही करने के लिए आप टेलीग्राम पे जाओगे, यूट्यूब पे सर्च मारोगे लेक्चर में कि, कि यार इसका सही फॉर्मूला क्या है, इसका सही चीज़ क्या है, आधा टाइम इसमें ख़त्म हो जाता है। तो है ना, पहले एक ही बुक पकड़ो पर ढंग की पकड़ो, यूँ नहीं कि ज़्यादा पकड़ो। मैं यूँ नहीं कह रहा कि ऑनलाइन आप कोर्स मत परचेज़ करो या फिर स्टडी मटेरियल मत लो, लो पर एक चीज़ लो, ठीक है, इतनी सारी चीज़ें मत लो, ठीक है, इससे कन्फ्यूज़न होता है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं स्मार्ट स्ट्रेटेजी की। देखो मैं यहाँ पर कुछ बुक्स भी लाया हूँ, सामने आपके सामने है, ये स्टैंडर्ड बुक्स हैं, ठीक है। मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह से करना है। देखो मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ कि जो फिफ्टी सिक्सटी क्वेश्चन है ना, ये वो क्वेश्चन होते हैं जो रिपीटेड क्वेश्चन मान लो, या फिर मतलब ऐसे लल्लू पंजू क्वेश्चन होते हैं जो कर सकते हो आप, मतलब ये ना, मतलब कहीं कोई सी बुक पढ़ लो, ये पचास साठ क्वेश्चन आपके बन जाएंगे, ये ऐसा क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, बेसिक, बहुत ही बेसिक लेवल के होते हैं। पर ये जो थर्टी थर्टी क्वेश्चन होते हैं ना, ये थर्टी थर्टी क्वेश्चन होता है, जब तक आप ये बुक्स नहीं बनाओगे ना, कोई प्रीवियस ईयर पेपर नहीं बनाओगे ना, तब तक ये क्वेश्चन नहीं बनते हैं, ठीक है। क्योंकि आप क्या करोगे, ये जो थर्टी क्वेश्चन होते हैं ना, ये और ये फिफ्टी सिक्सटी, ये फिफ्टी सिक्सटी जो क्वेश्चन होते हैं ना, पचास से साठ क्वेश्चन जो भी आएंगे आपके, ये बेसिक आते हैं, और ये थर्टी क्वेश्चन एसएससी के प्रीवियस ईयर हो मान लो, इन दोनों को जिसकी अच्छी होंगी ना पकड़, वही इन थर्टी क्वेश्चन को अच्छे से क्रैक कर जाता है। इसमें से थर्टी में से फिफ्टीन क्वेश्चन क्रैक कर जाता है, और जो फिफ्टीन क्वेश्चन बचते हैं वो क्वेश्चन बचते हैं जो हम सोच के जाते हैं कि भाई ये आना ही नहीं है। मतलब कि मान लो कि आप डिग्री की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, मान लो कोई आर्ट्स का तो कोई डिप्लोमा का टॉपिक होगा, उसमें से कोई बहुत मतलब बेसिक सा होगा, वो कोई पढ़ के अरे क्या आएगा डिप्लोमा की चीज़ें, तो वो ऐसा कुछ नहीं होता, इसमें भी आ जाता है, वो उड़ के आ जाता है, फिर वो गलत कर जाते हैं, पर आता सिंपल सा है। तो देखो कोई पेपर का ऐसा लेवल नहीं है। अब बहुत से बच्चे बोले भाई सर पेपर का लेवल क्या होगा, लेवल कैसा रहेगा, तो लेवल को तो कोई नहीं बता सकता। रीज़न क्या है कि लेवल को केवल एक ही तरह से बताया सकता है, आप, आप, आप में से कोई जाके आर टी आई लगाए, ठीक है, राइट टू इन्फॉर्मेशन, कि भाई इतनी सीटें हैं कि कितने बच्चों ने अप्लाई करा, तब आपको पता पड़ेगा कि एक सीट पे कंपटीशन किससे है, ठीक है, आपको करना पड़ेगा, आपको जल शक्ति में अलग आरटीआई लगाना पड़ेगा, पीडब्ल्यूडी में अलग आरटीआई लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरह से इसी कारण से कोई बता नहीं पा रहा है पूरी चीज़। कहीं पे भी वो यूट्यूब पे सर्च मार लो कि यार इस पर कंपटीशन कितना है, एक, एक सीट पे कितना कंपटीशन है, कंपटीशन है, ये बता नहीं पाएगा कोई भी, क्योंकि कोई आरटीआई लगाएगा नहीं इतनी अलग अलग जगह पे, फिर एक महीने बाद आरटीआई आएगी तब तक तो पेपर ही हो जाएगा।
अब इन चीज़ों को छोड़ो। और लेवल मैं आपको बता दूँ, ये कोई गेट का पेपर नहीं है और ना ही कोई आई ई एस का पेपर है, ये केवल आपका यूटी का पेपर है, आपके वहाँ के केवल civil इंजीनियर केवल jammu & kashmir के लिए, कोई बाहर का नहीं है। तो आपके जम्मू कश्मीर वालों से ही है, ठीक है, कंपटीशन। और आपका जो कंपटीशन है वहाँ पर जम्मू कश्मीर वालों से, तो जो लेवल होगा ना उसी लेवल पे होगा, कोई ज़्यादा तोप वाला लेवल नहीं आएगा, नॉर्मल लेवल आएगा। बस ये अपना दिमाग से निकाल दो, ये क्या डराने के लिए होता है, अपना कोर्स सेल कराने के लिए ये सब बोलते हैं, ठीक है। अब स्ट्रेटेजी बात करता हूँ, देखो वो बच्चे जो एक साल से तैयारी कर रहे हैं उनको तो मेरी ज़रूरत है ही नहीं स्ट्रेटेजी की, जो आई I T N I T से हो वो तो कुछ समझदार लोग हैं, ठीक है। अब जो बचते हैं जो नॉर्मल स्टूडेंट हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटी से हैं, जो इस साल पास आउट हुए हैं, फॉर्म भरा है, अब वो कैसे तैयारी करें जिनको कुछ भी नहीं आता है। जो कुछ स्टूडेंट तो अभी वैसे भी होंगे जिनको उम्मीद ही हार चुके होंगे कि यार क्या करें मतलब, तो उनके लिए भी है, ठीक है। देखो पहली बात मैं बता देता हूँ, जिन बच्चों का थोड़ा सा भी बेसिक है, थोड़ा सा भी बेसिक है ना, तो वो पहले गुप्ता एंड गुप्ता लगाएं। देखो गुप्ता एंड गुप्ता की मेरे पास दोनों हैं कि जिसके पास अगर पुराना एडिशन हो या नया एडिशन हो, कोई सा भी हो चलेगा, दोनों में ठीक है, ठीक है। एरर दोनों में है और एरर का, एरर के बारे में आपको कहाँ पता पड़ेगा, टेलीग्राम पे काफ़ी सारे चैनल्स हैं, वहाँ पर इनके सॉल्यूशन के एरर फ्री हैं, सॉल्यूशन हैं, वहाँ से निकाल सकते हो आप, ठीक है। तो ये वो बच्चे बनाएं जिनका बेसिक अच्छा हो, क्योंकि ना इन बुकों को आप बनाओगे ना तो इन पे ना सॉल्यूशन आपको बाहर पूरे सॉल्यूशन पीछे बस इनके आंसर दे रखे हैं, एक्सप्लेनेशन पूरी नहीं दे रखी है, इसलिए वही बच्चे बनाएं ये वाली बुक जो, जो बेसिक क्लियर हो जिनका, जिन्होंने एसएससी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन लगा लिए हों, ठीक है। क्योंकि इनमें से ना क्वेश्चन तो आते हैं, देखो रिपीट होते हैं, ठीक है। लेकिन अब वो बच्चों की मैं बात करूँ जिनको कुछ नहीं आता है, तो मैं उनको साफ बोल देता हूँ इन दोनों बुकों को टच भी मत करना, गुप्ता एंड गुप्ता वालों को। ये तो आप तो पहली, पहली फुर्सत में ही, पहले फुर्सत में ही हार मान लो कि भाई मेरे को तो पेपर ही नहीं देना, क्योंकि आपका बेसिक ही नहीं, आप इन बुक को कैसे करोगे, ठीक है। अगर आपको बेसिक करना है ना तो आप रशीद खान की बुक उठाओ थ्योरी की, ठीक है। मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि मैं अगर इसमें इसलिए बोल रहा हूँ कि इसमें सारे सब्जेक्ट की थोड़ी थोड़ी थ्योरी है, कितनी है, मैं ये नहीं कह रहा कि इसमें बहुत डीप में थ्योरी नहीं, बस एग्ज़ाम निकाल लो इतनी थ्योरी है इसके अंदर बस, कि एग्ज़ाम मतलब आप कोई चीज़ पढ़ते हो ना तो उस, उस, उस सब्जेक्ट को कितना पढ़ना है उतनी थ्योरी है बस, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है। उतनी थ्योरी पढ़ के आपको क्वेश्चन लगाने हैं, और क्वेश्चन किससे लगाने हैं, आप चाहे आई ए एस मास्टर की ले लो या मेड इजी की S S C previous year की ले लो। ज़्यादातर लोग आई ए एस मास्टर की लेते हैं क्योंकि इसकी बुक्स काफ़ी एरर फ्री है, काफ़ी अच्छी एक्सप्लेनेशन है, काफ़ी अच्छा है, तो आप ये लें। अगर आप ये ढंग से कर लोगे ना डेढ़ महीने में भी, ठीक है। और दूसरा चीज़ है ना, आप एक चीज़ और है मैं बता दूं कि है ना सिलेबस को ढंग से देखना आप, ठीक है, पॉइंट टू पॉइंट सिलेबस को ढंग से पढ़ो, जो सिलेबस में ना वही पढ़ के जाना, यूँ नहीं कि आप किसी चीज़ को बहुत डीप में जा रहे हो और वो सिलेबस में ही नहीं हो, ये बहुत बेकार काम होता है। और मैं एक और एक बहुत ही ज़्यादा मंत्र देता हूँ, मतलब बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट आपको मतलब गाइड है, बहुत ही स्मार्ट स्ट्रेटजी है। जो बच्चे, बहुत से लोग बताऊँ क्या करते हैं, हमने जब एग्ज़ाम निकाला था ना अपने स्टेट में, तो हम बस एक ही स्ट्रेटजी करते थे कि देखो बारह जितने भी सब्जेक्ट हैं ना आपके, दस बारह सब्जेक्ट जो भी है, दस ग्यारह बारह सब्जेक्ट हैं, वो है ना निकालने का ना एक मतलब आप सबके सब सभी आप नहीं पढ़ सकते हो, सारे सब्जेक्ट में आपकी कमांड नहीं हो सकती, किसी भी मतलब किसी भी तरह से नहीं हो सकती। देखो किसी का आरसीसी अच्छा होता है तो किसी का सर्वे ख़राब होता है, तो मतलब मान लो कि दस में से आपके पाँच सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग है और पाँच वीक है, ये मान लो आप, ठीक है। तो मेरे स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट को तो मैं अच्छे से करके जाऊंगा, और जो पांच सब्जेक्ट है ना जो मुझे समझ में भी नहीं आते, बिल्कुल समझ में नहीं आते हैं, तो मैं उनके केवल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन करके जाऊंगा, एसएससी प्रीवियस ईयर के, ठीक है, और उनके फॉर्मूले देख के जाऊंगा ताकि वो वो निकल जाए। क्योंकि अगर यहाँ यहाँ पर टाइम दोगे ना इस वाले पे, तो आपके जो ये पांच सब्जेक्ट है ना, ये जो आपके स्ट्रॉन्ग है, यहाँ गलती कर जाओगे, इसको ढंग से रिवीजन नहीं मार पाओगे, तो आप पेपर में जाओगे ना तो दोनों ही चीज़ें गलत करके आ जाओगे, तो इससे सिलेक्शन नहीं होता है। ये पांच पांच सब्जेक्ट वही वाली मान लो, ये पचास साठ क्वेश्चन होते हैं ना जो आपके बेसिक होते हैं ना, वो आपके जो आपको आता है ना वो गलत कर जाओगे ना तो आपका पेपर से तो ऐसे निकल जाओगे आप, ये आप ध्यान रखो। तो ना आपको जो अच्छे से आता है ना उसको तो रिवीज करो, ठीक है। हम आपका रिवीजन ही आपकी सक्सेस की कुंजी है, ये मान के चलो। आपकी सक्सेस का जो चाबी है ना ये रिवीजन ही है। जितना आपको आता है ना उसको रिवीजन मारो, रोज़ मारो, ताकि वो पेपर में कहीं से भी उठ के आ जाए ना, वो गलत ना हो, ठीक है। क्योंकि ये गलत होएगा तो आपका सिलेक्शन के चांस बहुत कम हो जाते हैं। और जो आपको सब्जेक्ट नहीं आता है ना उसके केवल प्रीवियस ईयर लो, उसकी थ्योरी वोरी मत घुसो, प्रीवियस ईयर में जाओ, प्रीवियस ईयर में जो आया है, क्योंकि जो आप प्रीवियस ईयर देखोगे ना, मान लो आपको जो नहीं आता है ना उसमें से मान मान लो क्या पता कि आप जो पढ़ के गए हो आपको लग रहा है कि ये तो बहुत हाँ, एक मान लो कोई चैप्टर है, मान लीजिए कोई मतलब एक सब्जेक्ट है, उसमें एक टफ चीज़ है, एक ईजी चीज़ है। अब पेपर आया उसमें ईजी चीज़ पूछ ली जो आपको लगती है, है ना, तो आप बना दोगे ना। अब आप हार्ड चीज़ के चक्कर में वो उस सब्जेक्ट को छोड़ जा रहे या ये समझ में नहीं आता हार्ड है मैं तो छोड़ के जा रहा हूँ, नहीं, उसको छोड़ के मत जाओ। जो जो ईजी ईजी चीज़ है जो आपको समझ में आता है ना उस उस टॉपिक में से या उस पूरे सब्जेक्ट में से, वो चीज़ पढ़ के तो आप जाओ। क्या पता जो आप पढ़ के जा रहे हो उसी उस टॉपिक में से वही चीज़ आ जाए, ज़रूर थोड़ी ना कि हार्ड चीज़ आएगी, आप थोड़ी पेपर बना रहे हो हैं। तो देखो हमेशा पेपर नॉर्मल ही आता है, ठीक है, एक एक मतलब उनको लिमिट रखनी है ना। देखो और है ना एक बेसिक चीज़ मैं बता दूं कि 120 क्वेश्चन में से ये मान के चलो कि 80 से 90 क्वेश्चन आपके थ्योरी बेस होंगे, मतलब ऐसे होंगे जहां आपको फॉर्मूला बेस होगा, मतलब विड्थ मतलब किसके प्रोपोर्शनल है, या फिर आ, कोई मतलब कोड में से क्वेश्चन पूछ लेंगे, या थ्योरी, मतलब ये थ्योरी क्वेश्चन होंगे, मतलब ये मान के चलो। और 80-90 के बाद जो 10-20 क्वेश्चन और बचेंगे ना वो सिंगल फॉर्मूले बेस होंगे, सिंगल फॉर्मूले पे आएगा, सिंगल, ये मान के चलो। तो मान लो 10 क्वेश्चन मान लो कि हाँ थोड़ा हार्ड फॉर्मूले पे आ जाएगा, तो हमें कौन सा 120 में से 120 नंबर लाना है, हमें तो बस 120 में से 100 क्रॉस कर लो, बस वही वही हो जाएगा सिलेक्शन आपका, 100 में ही हो जाएगा। ये बात मान के चलो आप, 100 में ही काफ़ी मान के चलो आप। और है ना बहुत कम लोग होते हैं जिनके 110 आएंगे, 105 आएंगे, गिने चुने लोग होंगे, सबके नहीं आएंगे, सब 100 के आसपास ले जाएंगे, नब्बे पॉइंट निन्यानवे point nine two six, ninety nine point two five पॉइंटों में रैंक चेंज होएंगी तुम्हारी। देखो हर कोई पूरा नहीं कर सकता, ये कोई मैथ नहीं कि 120 में से 120 क्वेश्चन आपके बनेंगे, तो ये चीज़ आप ध्यान रखो।
और हमेशा अपने गोल पे ध्यान रखो, क्योंकि आपको बहकाने वाले लोग बहुत होंगे कि भाई ये हार्ड है, वो हार्ड है, है ना, ये ये मत पढ़ो, ये मत करो। आप वो पहले देखो, कॉन्फिडेंस बढ़ाने का सबसे अच्छा तरीका होता है, जो सब्जेक्ट आपको आता है ना पहले उसको पढ़ो, उसके क्वेश्चन लगाओ, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। फिर वो सब्जेक्ट उठाओ जो आपको नहीं आता है। अगर पहले ही वो सब्जेक्ट उठा लोगे ना जो आपको नहीं आता है, वो पहले ही आप मतलब हथियार डाल दोगे, ठीक है। तो मैं आपको स्ट्रेटेजी बता चुका हूँ, बेकावे मत आओ। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पे आपके कोर्स सेल करे जाते हैं कि भाई आपके लिए मार्केट में ये बुक नहीं है, आ, मतलब ये जे के एस बी सी का, JKSSB का मतलब पेपर का लेवल ऐसा होगा, ऐसा लेवल होगा। उस चक्कर में अपना वो क्या करते हैं, बस अपने कोर्स को बेचने के लिए डराते हैं। देखो सिंपल सी बात है, अगर आपको कोई चीज़ बेचनी है तो उसको डराओ, डिमांड बढ़ाओ, सप्लाई करो, ये चल रहा है आजकल। तो मैं आपको बता दूँ, आपको कोई भी बुक लो, मैं ये नहीं कहता कि ये बुक ले लो आप, मैं तो कह रहा हूँ कि अगर आप कोई बुक पढ़ रहे हो ना, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर सिलेक्शन चाहिए तो अगर आप कोई बुक, इन बुक के अलावा पहले आपने कोई बुक पढ़ी हो, साल भर से उस बुक को पढ़ रहे हो ना, तो वही बुक पढ़ो, ठीक है। पर हाँ, एसएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जरूर लगा लेना, भले कोई सी भी उठा लो, ठीक है। ज़्यादा ज़्यादातर एसएससी अगर की बुक का प्रीवियस ईयर का पेपर जरूर लगा लेना बस, क्योंकि उससे आपकी ना स्पीड बन जाएगी, ठीक है। और आपको एक तरीका पता पड़ जाएगा कि पेपर के क्वेश्चन कैसे आते हैं, ठीक है। और हमेशा ध्यान रखना कि छः बुक पढ़ने की जगह आप एक बुक ऐसी ऐसे पढ़ो, ठीक है, ढंग से पढ़ के जाओ उस बुक को, अच्छे से पढ़ के जाओ कि मतलब आपको रात को कोई उठ के कहीं से कोई से पेज का कुछ पूछ लेना फॉर्मूला, वो आपके आपको याद होना चाहिए, ठीक है। ये छः बुक ज़्यादा पढ़ोगे ना तो आप उतना जितना पढ़ोगे उतना भूलते जाओगे, क्योंकि हम भी इंसान हैं, इतना थोड़ी पढ़ सकते हैं, कोई इतना रिटेन करके नहीं जा सकता। तो बस ये ध्यान रखो, और यही इसमें मैं यही एक मतलब सफलता की एक चाबी है कि आप एक बुक को, एक चीज़ को कितनी बार पढ़ के जा रहे हो, ठीक है। मतलब एक ही बुक को पढ़ो, ज़्यादा बुक्स के बाद फोकस मत करो, नहीं तो आप सिलेक्शन से हाथ धो बैठोगे और कन्फ्यूज़न में चले जाओगे, डिप्रेशन में चले जाओगे। और बेस्ट ऑफ लक। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को शेयर जरूर करना, ताकि बहुत से लोग समझ सकें जो मतलब अभी तक नहीं समझ पा रहे हैं। और इसी तरह की इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो मेरा हमारा चैनल सब्सक्राइब करना, और कोई भी एक्स्ट्रा कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। धन्यवाद।